बढ़ते आगे बात करते हैं रायपूर के जहां पूर्व मंत्री शिप डहरिया की पतनी शकुन डहरिया के एंजीयो को सामुदाइक भवन देने के मामले की जांच की जाएगी नगर निगम ने जांच के लिए तीन सदस्सिय कमिटी बनाई है सरकारी भवन सौपने और सरकारी खर्ष को लेकर जांच होगी समिति को दस दिन के अंदर ही अपनी जांच रिपोर्ट के निर्देश दिए गया है निगम कमिश्टर ने ये समिति बनाई है तीन सदस्य समिती होगी जाच करेगी और दस दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट सौपेगी पूर्व मंत्री शिव देहरिया की पत्नी शकुन देहरिया के NGO को सामुदाइक भवन देने के मामले की जाच की जाएगी कि सरकारी भवन क्यों सौपा गया किसकी कहने पर सौपा गया क्या कुछ खर्च हुआ इसको लेकर ये पूरी चांच रिपोर्ट दस दिन के अंदर समिती को तयार करनी होगी ममतला जेवार हमाई सायोगी फोलाइन पर जोड़ रही ममतला ये यहां तो मुश्कले बढ़ती दिख रही है पूर्व मंत्री की पत्नी की बिल्कुल देखें श्यूट एरिया ने कल कहा था कि M.I.C. से अप्रूल मिरा उसके बाद भवन सौपा गया अनुने महापौर की सिगनेशर उने का भी हवाला दिया लेकिन द्रूसरी तरफ महापौर जो है उन्हों एक दिन से बयान दिया था कि इस मामले की जाएंगी याने उन्हों ने अन्भीक्ता जट्वाइटी और शिवट एरिया के बयान के थोड़ी दिर बाद ही नगर निय भी बनाई गई है जिसमें शामाने प्रसास अनुभाग के साथी नगर निगम के जो बायूत हैं वो इसमें शामिल है और ये कहा गया है कि दस दिनों की भीतर पूरा अपजाज प्रती वेंदन सौपा जाए उसमें ये भी बताया जाए कि कैसे जो है एक सरकारी संपती को एक दूसरा उसके भीतर जो तीन चार करूर रुपए के जो खर्च किये गया उसके साथ सज्जा में वो कि सब्सक्राइब करने के लिए कहा गया तो जायत और पर पूरो मंत्री शिव डेहरिया जो है उनकी पत्नी जो शकून डेहरिया है उनकी मुश्किले तो शुरू हुई है लेकिन इसके साथ ये नगरी प्रिशासन मंत्री कहें शिव डेहरिया तो उन पर भी सवाल उठ रहे हैं जे बहुत शुक्री आपका जानकारिक लिए वंता